नमस्कार, जय हिंद, आप सभी का स्वागत है ब्रह्मास्त्र सीरीज में। आइए छोड़ते हैं ब्रह्मास्त्र और पहले कला सीख लें, थोड़ी विद्या सीख लें कि जब UPSC Prelims में कुछ क्वेश्चंस आए तो हम उसको कुछ ना कुछ गट फीलिंग से सॉल्व कर पाए। तो I would not से कि सब कुछ होगा, पर हाँ हमें अंदेशा और अंदाजा जरूर होगा कि ये क्वेश्चंस आ सकते हैं और जब आपके सामने आएंगे किसी ना किसी अवतार में तो आप ही को अच्छा लगेगा। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। उम्मीद है आप बेहतर होंगे, खुश होंगे, प्रसन्न होंगे और अपनी सेहत का पूरा ध्यान रख रहे होंगे। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है ब्रह्मास्त्र सीरीज में। जय हिंद, जय हिंद। आपको जल्दी से कुछ बातें बता दें। पहला प्रश्न तो अगर आपके दिमाग में है कि अनअकैडमी क्यों चुना जाए, देखिए जहां पे भी आपको लगे स्टैंडर्ड कंटेंट मिलता हो, आपसे फ्रीक्वेंसी सेट है, लगातार मिल रहा हो, आप जुड़ जाइए। और अनअकैडमी, अनअकैडमी में कोशिश की जा रही है कि आपको लगभग हम लोग हमेशा अपडेटेड रखते हैं, जैसे जैसे चीजें हो रही हैं आपको कोशिश कर रहे हैं आपके सामने परोस दिया जाए। एक बेहतरीन ऑफर आप सभी के लिए, 20% off we are giving right now on all the subscriptions that you might be looking into. अगर आपको एक साल का लेना है, 18 महीने का लेना है, 2025-26 जबकि आप तैयारी कर रहे हो, आप ले सकते हैं CMC कोड का इस्तेमाल करके। प्लस जीएस आपको पड़ेगा सिर्फ 54240 में for 18 months and your plus combo would be 64800 including the optionals for 18 months. A good offer that is running by CMC is the code that you can use. साथ ही मैं आपको बता दें आरंभ बैच है, 13 तारीख से चालू होने वाला है, जिनको जुड़ना है जुड़ सकते हैं CMC कोड लगा के। The foundations batch have already started and this one, uh, as the optionals, uh, ये वाला आपको दिखाना चाहेंगे, ये हमारा ऑफलाइन बैच ऑलरेडी चालू हो चुका है 9 अप्रैल से। इसमें you can still join if your friends relatives they are there in Delhi, आप उनको बता सकते हैं, जुड़ सकते हैं हमारे साथ। सेकंड बैच है, शाम का बैच है और CMC कोड का इस्तेमाल करके वो जुड़ सकते हैं। Very good evening, good evening. And we have got our optionals even at the offline centers, जिसमें कि आप CMC जैसे ही कोड लगाएंगे आपको एक एक्स्ट्रा ऑफर 10% का वहां पे मिल जाएगा। खैर, और आपको पूरा पैसा एक बार में नहीं देना होता, ये हमने आपको बहुत पहले भी बताया है, आप ईएमआई बना के भी दे सकते हैं। चलिए चालू करते हैं आज का session. और चालू करने से पहले हो जाए एक सुविचार। कहा जाता है यथा बीजम तथा निष्पत्ति ही, जो आप बोएंगे वही लगभग काटेंगे भी। आज समय है हमारा, अच्छे से हम अपनी सिंचाई कर लें, पानी, फर्टिलाइजर जो हमें चाहिए आज अच्छे से इकट्ठा कर लीजिए, क्योंकि उस दिन सिर्फ हमें फ्रूट लेना है और वो फ्रूट कैसा होगा ये अभी कुछ दिनों में हम डिसाइड कर लेते हैं। या तो फ्रूट उस डर का होगा, भय का होगा, या फ्रूट उस कॉन्फिडेंस का होगा जो हम जब घुसेंगे सेंटर में तो अलग से ही लोग बेचैन होंगे हमसे, और जब हम निकलेंगे तो शायद हमारे मन में वो कामनेस जरूर होगी कि हमने करके आया है अच्छे से आज पेपर, चलिए घर चल के अब देखा जाएगा।
बस इतनी ही आपसे उम्मीद है हमारी। आइए चालू करते हैं session. पहला आज का जो टॉपिक है वो है आर्कटिक एम्प्लीफिकेशन। अब परेशान मत होइएगा, ये अटलांटिक एम्प्लीफिकेशन भी हो सकता है, आपको बस कॉन्सेप्ट डेवलप करना है। ये आपका हो सकता है अटलांटिक एम्प्लीफिकेशन भी हो सकता है। यहां पे आर्कटिक की जगह वो लिख देंगे अटलांटिक एम्प्लीफिकेशन। आप समझ जाइएगा एम्प्लीफिकेशन का मतलब होगा कि जहां पे भी एम्प्लीफिकेशन का कार्यवाही हो रही होगी वो एरिया गर्म हो रहा है। आप बस इतना मान लीजिएगा कि वो एरिया गर्म हो रहा है। जय हिंद, गुड इवनिंग, सभी का स्वागत है। एम्प्लीफिकेशन का मतलब है अच्छा खासा हीटिंग अप हो रहा है और एम्पलीफाइड हीटिंग अप है। बाकी दुनिया में टेम्परेचर वन डिग्री बढ़ेगा, यहां चार गुना ज्यादा बढ़ेगा। बाकी दुनिया में टेम्परेचर धीरे धीरे बढ़ रहा है, यहां चार गुना तेजी से बढ़ रहा है। तो ये आर्कटिक भी हो सकता है, अंटार्कटिक भी हो सकता है और आपका अटलांटिक भी हो सकता है। एम्प्लीफिकेशन वर्ड आपको दिखा रहा है कि कैसे बाकी दुनिया से तेजी से यहां चीजें गर्म हो रही हैं। अब सवाल है क्यों, सवाल है क्यों? अब वो लोग आपको दे सकते हैं in the news we found certain maybe conditions और पैरामीटर्स जिसके बेसिस पे शायद एम्प्लीफिकेशन हो रहा हो। क्या पैरामीटर्स हैं, आइए चेक करते हैं। एक बार हम आपको कुछ क्वेश्चन बना के देखते हैं, फिर देखते हैं आप लोग पकड़ पाते हैं कि नहीं। चलिए, Arctic amplification may be caused by, may be caused by, चलिए देखते हैं। Number one, albedo, albedo reducing. Number two, oceanic current, oceanic current becoming less denser. Number three, number three, climate warming, climate warming, ठीक है। एंड लेट्स सी, इन तीन में ही निकालते हैं, इन तीन में निकालिए। क्या लगता है आपको आर्कटिक एम्प्लीफिकेशन इनमें से कौन जिम्मेदार हो सकता है? अल्बीडो घट रहा है, oceanic current becoming less denser, climate warming, इनमें से कौन सा सही लगता है आपको जो मेरा आर्कटिक को या अटलांटिक को एम्पलीफाई कर रहा होगा? ऑल करेक्ट पे काफी लोग हैं, आकांक्षा जी सी पे हैं, सी अच्छा नहीं आ, मतलब सी का मतलब खाली तीसरा आप बताना चाहते हैं, ऐसा है?
Yes, so the answer to this has to be all true here. Albedo कम होने का क्या मतलब है? जब आपका बाहर से रेडिएशन आ रही है और बाहर की तरफ रिफ्लेक्ट हो जाती है तो यहां गर्मी पैदा नहीं हुई। जैसे ही अल्बीडो कम हो जाएगा मतलब बाहर जो भेजने वाली वेव है वो कम हो गई। जैसे ही बाहर जाने वाली वेव कम हो गई यहीं पे गर्मी पैदा हो जाएगी। तो अल्बीडो का कम होना हमारे लिए खतरे की घंटी है। दूसरा, oceanic current becoming less denser, क्या बात कर दी। लेस डेंसर का क्या तात्पर्य है समझिएगा। कोई भी चीज जब डेंसर है तो आपको पता है ओशनिक करंट से जब पानी में जाएंगे और डेंस होंगे तो ही वो अंदर की तरफ जाते हैं, और चूंकि अंदर की तरफ जाते हैं तो पूरा हमारा मेरिडियोनल सर्कुलेशन जो बना हुआ है पानी का वो तभी चलता है जब ये अंदर की तरफ जाते हैं। अब मान लीजिए ये लेस डेंस से अंदर जा ही नहीं रहे, बहुत कम अंदर जा रहे हैं, तो सतह पे ही पानी बना हुआ है, गर्मी बनी हुई है, गर्म पानी होगा, मेल्टिंग और होगी, amplification. Very good evening. And the last one, climate warming, ये तो सबसे आसान था। जैसे ही आपका गर्म होगा टेम्परेचर ये प्रॉब्लम आने लगेंगे। आइए देखते हैं। So enhancement of near surface air temperature change over the Arctic relative to lower latitudes, very correct. अब इसको अलग-अलग हिसाब से वो परोस सकते हैं आपके सामने कि एयर सरफेस का या नियर सरफेस एयर टेम्परेचर बढ़ रहा है as compare to other latitude, इसलिए जिम्मेदारी हो सकती है। दूसरा, global warming, ice albedo feedback, lapse rate feedback, water vapour feedback and oceanic heat transport, ये सब जिम्मेदार हो सकता है आपका। ब्रॉड कवरेज आपको लेके चलना है। This all can be responsible for our Arctic amplification. Clear हो गया? तो ब्रॉड हमेशा लेके चलिएगा and you might find an answer Arctic amplification या फिर आपका अटलांटिक एम्प्लीफिकेशन, ये कुछ भी आ सकता है। आइए थोड़ा सा आगे चलते हैं अगले टॉपिक की तरफ। ये टॉपिक थोड़ा समय लेगा। काफी दिन से हम सोच रहे थे कि हो ही सकता है कि आपसे ये सीओपी 27 के बारे में कुछ पूछ लें कि आखिर वहां पे क्या हुआ था, तो हमारे लिए थोड़ा सा पढ़ना पड़ जाएगा हमें। And I want to write down some points here. पहली बात, सीओपी 27 किसकी हम बात कर रहे हैं? COP, the Conference of Parties 27th for UNFCCC, the United Nations Framework Convention on the Climate Change, met in the 27th COP, that is Conference of Parties, where Sharm el Sheikh, आराम से देखिएगा इसको, the Sharm el Sheikh, this belongs to the Sinai Peninsula. Sinai Peninsula जो कि इजिप्ट का पार्ट है, सिनाई पेनिनसुला के बिल्कुल टिप पे है शर्म अल शेख। और शर्म अल शेख की खासियत यह भी है कि अगर आप दोनों तरफ से आना चाहेंगे, गल्फ ऑफ सुएज से और गल्फ ऑफ एडन से, तो आप यहां पे पहुंच जाएंगे। गल्फ ऑफ सुएज और gulf of this would be Aqaba होगा यहां पे, गल्फ ऑफ सुएज और गल्फ ऑफ एक्वाबा दोनों से आना चाहेंगे तो आप पहुंच जाएंगे यहां पे।
ठीक है, तो यहाँ पे आपका शर्म अल शेख है, this is Sharm el Sheikh, sorry this is Gulf of Suez and Gulf of Aden, Aden ही है, ओमान उधर आ जाएगा, ये एडेन है, ठीक है, Gulf of Aden and this Aqaba भी ऊपर होगा ना, हम लोग एक्वाबा भी लिखे हुए हैं, Gulf of Aqaba, right, Aqaba, बिल्कुल बिल्कुल, Gulf of Aqaba, never knew, मतलब मैप में भी गलत लिखा रहता है, गल्फ ऑफ सुएज और एक्वाबा ये आ गया आपका, और इसके एकदम इंटरसेक्शन पे आपका शर्म अल शेख है, एक्वाबा, एक्वाबा ही है, ठीक है ठीक है, गॉट इट। हाँ, Gulf of Aqaba and this is Gulf of Suez, इसके इंटरसेक्शन में शर्म अल शेख आ जाएगा, ठीक है, डन, गॉट एवरीवन। याद रखिए Gulf of Aqaba, my bad, it's Gulf of Aqaba there, और ये ईलत है, यहाँ पे ईलत है, उसी से टच करके गल्फ ऑफ एक्वाबा में आते हैं, ये गल्फ ऑफ सुएज है, यहाँ पे आपका शर्म अल शेख है, द शर्म अल शेख, ठीक है, शायद गलत लिखा हुआ है उसमें, this is Sharm el Sheikh here at the junction. आइए, तो यही था हमारा, हाँ देखिए गल्फ ऑफ एक्वाबा इसमें सही लिखा है, Gulf of Suez and this is my Sharm el Sheikh over here. खैर, इजिप्ट से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पास करता है, इसमें कोई डाउट, इसमें कोई डाउट किसी को? Tropic of Cancer passes through Egypt, any doubt here? और ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के ऊपर है Sinai peninsula, Sinai peninsula north में है, सिनाई पेनिनसुला नॉर्थ में है of this Tropic of Cancer, याद रखिएगा। हाँ, पोर्ट ईलत, वही ईलत है वहां पे, वही बता रहे। तो आपका ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के नॉर्थ में आपका पड़ता है Sinai peninsula and this had your Sharm Sharm el Sheikh. आइए अब एक दो पॉइंट्स आप लिखना चालू कर दीजिए कि आखिर यहां पे क्या क्या हुआ है। पहला बहुत बड़ा यहां पे अचीवमेंट हुआ कि लॉस एंड डैमेज फंड बनाया गया। The loss and damage fund बनाया गया। डेवलपिंग कंट्री बहुत दिन से कोशिश कर रही थी कि डेवलप्ड कंट्री उनके लॉसेस के लिए, डेवलपिंग कंट्री के लॉसेस के लिए एक फंड बनाए। यहां से भी ये लोग भागना चाह रहे थे, डेवलप्ड कंट्री भागना चाह रही थी, परंतु एंड में जाके लॉस एंड डैमेज फंड का यहां पे जाके फाइनल हो जाता है that yes there is going to be a loss and damage fund. There is no agreement yet on how the finance should be provided, but yes we are going to have this agreement कि हमारे यहां एक लॉस एंड डैमेज फंड अब होगा। यह तय हो चुका, कैसे होगा अभी क्लियर नहीं है, पर होगा यह तय हो चुका है। दूसरा, अडेप्टेशन कमिटमेंट रीअफर्म्ड। अब एक और चीज में देखी जा रही थी कि इनसे बोला जाता था कि आप फंड देते रहो। फंड दो तरीके से दिया जाता था, मिटिगेशन फंड और अडेप्टेशन फंड। अब ये लोग यहां से भागने की कोशिश कर रहे थे, हालांकि इनसे बोला गया था कि ऐसा है आपको काफी पैसा देना था, 100 बिलियन डॉलर पर ईयर आपको देना था, 100 बिलियन डॉलर पर ईयर आपको देना था, पर ये अभी तक कुछ दे नहीं पा रहे हैं, बहुत ही कम पैसा दे पा रहे हैं। तो अब इनसे फाइनल किया गया था कि अभी आपका जो अडेप्टेशन फंड है वो वापस से होगा। Countries agree to double that proportion, मतलब आपको अभी जो देना था 100 billion dollar a year, rich countries promise they would receive from 2020, a promise still not fulfilled, only about 20 billion dollar goes to adaptation. Glasgow में बोला गया था कि आपको अब हम ये डबल कर देंगे, इसको 40 कर देंगे और बाकी मिटिगेशन का तो अलग रहेगा ही रहेगा। ये हटाना चाहते थे सीओपी 27 में इसे, परंतु काफी मशक्कत के बाद अडेप्टेशन फंड को रीअफर्म किया गया, मतलब अडेप्टेशन फंड रहेगा, adaptation fund is going to be there. तो पॉइंट बस रहेगा कि अडेप्टेशन फंड को क्या हटा दिया गया है? नहीं, अडेप्टेशन फंड रहेगा। पहले 20 बिलियन डॉलर की बात थी, अब इसको बढ़ाने के डबल करने की बात की गई है। The 20 billion dollar goes to the adaptation, but now it is going to be doubled. ठीक है, दो चीज हो गई, एक है लॉस एंड डैमेज फंड, दूसरा अडेप्टेशन फंड रहेगा। तीसरा, the highlights of the meeting concluded the launch of the first report of the high level expert group on the net zero emissions commitments of non-state entities. The report slammed greenwashing. मतलब जैसे आई वॉशिंग होता है वैसे लोग ग्रीन वॉशिंग करते थे, इन्वायरमेंट के नाम पे गलत काम करते थे, वो ग्रीन वॉशिंग होता है। तो highlights of the meeting included the launch of the first report of the high level expert group on net zero emissions, और उन्होंने बोला कि ग्रीन वॉशिंग मत करिए and misleading the public to believe that a company और entity is doing something for the environment, पर काम कुछ और ही कर रहे हैं, and weak net zero pledges and provided a road map to bring integrity to net zero commitments by industry etcetera etcetera. आपको बस ये याद रखना है कि नेट जीरो एमिशन के लिए ग्रीन वॉशिंग कुछ कंपनीज कर रही थी, उनको अच्छे खासा से लताड़ा गया था सीओपी 27 में। तो एक रिपोर्ट आई थी, पहली बार ऐसी रिपोर्ट आई थी जिन्होंने अच्छे से लताड़ा है इनको। UN announced the executive action plan for the early warning for all initiative, which calls for initial new targeted investments of $3.1 billion between 23 and 27, equivalent to a cost of just 50 cents per person. यहां पे एक और नई चीज की बात गई थी, अर्ली वार्निंग सेंटर्स हमें चाहिए, और सिर्फ अर्ली वार्निंग सेंटर नहीं चाहिए, हमें हाइब्रिड अर्ली वार्निंग सेंटर्स चाहिए। हाइब्रिड का मतलब है अलग-अलग आजकल डिजास्टर्स आ रहे हैं, हमें हर किसी के लिए प्रिपेयर रहना है। So we require an executive action plan was announced for the early warnings for all initiative which calls for initial new targeted investment. तो इसके लिए भी इन्वेस्टमेंट की बात की गई थी अर्ली वार्निंग सेंटर्स में, और काफी सारे जो डिजास्टर हैं उसके लिए अर्ली वार्निंग। तीसरा, master plan to accelerate the decarbonization of 5 major sectors, the power, road transport, steel, hydrogen and agriculture, presented by COP27 Egyptian presidency. इन्होंने एक मास्टर प्लान दिखाया इजिप्ट ने कि हम कैसे डीकार्बोनाइजेशन करेंगे 5 मेजर सेक्टर में जो अच्छा खासा कार्बन रिलीज करता है, जैसा पावर सेक्टर है, रोड ट्रांसपोर्ट है, स्टील है, हाइड्रोजन है और एग्रीकल्चर है। यहां पे पांच सेक्टरों से कैसे डीकार्बोनाइजेशन किया जाएगा। इजिप्शियन ने अपना एक मॉडल प्रोड्यूस किया, यहां पे दिखाया है कि this is my master plan to accelerate the decarbonisation. This was presented by Egyptian presidency. और देखते हैं, Egyptian leadership also announced the launch of food and agriculture for sustainable transformation. FAST, ये प्रश्न आएगा। फास्ट का अनाउंसमेंट हुआ है। What is this FAST? Let's see. ये अनाउंस हुआ था COP27 में, FAST to improve the quantity and quality of climate finance contributions to transform agriculture and food system by 2030। इनका कहना है कि अगर क्लाइमेट चेंज होगा तो एग्रीकल्चर पे असर पड़ेगा, अगर एग्रीकल्चर जिस हिसाब से चल रहा है वैसा ही चलेगा तो क्लाइमेट पे फर्क पड़ेगा। दोनों एक दूसरे से रिलेटेड हैं, इसीलिए इन्होंने बोला food and agriculture for sustainable transformation initiative. क्या हम बदलाव लेके आए ताकि हमारा फूड और एग्रीकल्चर, जो आज हमारे एग्रीकल्चर प्रैक्टिस है वो ठीक ठाक चले और जो फूड हमारा इनसिक्योरिटी फील ना हो उसके लिए भी हम लगे रहें। So Food and Agriculture for Sustainable Transformation FAST was launched on 12 November by more than 20 agriculture ministers and the Egyptian COP27 presidency. It's a multi-stakeholder program that aims not only to step up finance to transform agriculture, agriculture को transform करना ही पड़ेगा, but also to contribute to adaptation efforts, pursue the Paris Agreement. पर हमें adaptation भी करना पड़ेगा क्योंकि change होगा जब temperature by 1.5 degree Celsius, it will it will affect our food security. तो दोनों जगह हमें काम करना है, फूड सिक्योरिटी पे भी वर्क करना है और एग्रीकल्चर पे भी वर्क करना है, क्योंकि एग्रीकल्चर में अगर बदलाव नहीं किया गया तो क्लाइमेट चेंज पक्का हो रहा है, पर क्लाइमेट चेंज अगर होगा तो फूड पे इंपैक्ट पड़ेगा ही पड़ेगा। तो दोनों पे हमें वर्क करना है। इस तरह का यहां पे हमें कुछ कंट्रीब्यूशन करना होगा। We have to bring in some bargaining thing so that we have to take care of both agriculture as well as the food needs of the people. तो ये फास्ट बड़ा इंपॉर्टेंट है। ये आपका साफ प्रश्न आते हुए हमें दिख रहा है इस बार कि फास्ट कहां पे लॉन्च किया गया था। अब इसको देख के लोग WHO में जरूर पहुंचेंगे, बुरा मत मानिएगा, पर शायद हम लोग भी पहुंच जाते। भाई देखिए, कई बार कुछ लिखा रहता है यहां पे और कहीं से मान लीजिए कहीं उठाया है, कहीं से साइट से या कहीं से हम लोग पेपर से लेते हैं, अब वहां भी अगर गलत लिखा देखिए दिमाग में कंफ्यूजन हो ही जाता है। तो अगर यहां पे फूड WHO लिख दे या सॉरी FAO आपको लिख दे तो आधा लोग तो वही बोलेंगे हाँ सर FAO ही होगा फास्ट का, तो क्योंकि फूड भी लिखा है एग्रीकल्चर भी लिखा है। पर आपको पता होना चाहिए this is with your UNFCCC का जो COP27 हुआ था वहां लॉन्च किया गया है और लगभग यहां पे इजिप्शियन प्रेसिडेंसी ने ही इसको किया है। So this can be a good question that could be asked.
अच्छा, ग्लासगो जो 26 में हुआ था, सीओपी 26 ग्लासगो, कंट्री ने, कुछ लोगों ने एग्री किया था कि हम 1.5 डिग्री सेल्सियस तक रोक लेंगे टेम्परेचर को। Since the promises to cut greenhouse gases emissions were not enough to stay within the 1.5 degree Celsius, countries had agreed to come back every year to make the commitment stronger. इन्होंने बोला था कि हम 1.5 डिग्री सेल्सियस तक कोशिश करेंगे टेम्परेचर को रोकने का, परंतु हमें पता है कि कंट्रीज वर्क नहीं कर रही हैं, इसलिए ग्लासगो में डिसाइड किया गया था कि हर साल हम लोग अपने अपने कमिटमेंट देंगे और हम लोग कोशिश करेंगे कमिटमेंट को स्ट्रॉन्गर करने का। This is called the ratchet mechanism. Point to be noted, this is called as Clyde River. Yes, this is called as the ratchet mechanism. इसको लिख लीजिएगा, रैचेट मैकेनिज्म क्या है। हम हर साल मिलेंगे और हर साल अपने कमिटमेंट को हम स्ट्रॉन्ग करने की कोशिश करेंगे ताकि हमें पता चल सके, दुनिया वालों को पता चल सके कौन कंट्री क्या कर रही है। So since the greenhouse emissions cut were not enough, they wanted the countries to meet every year. This is called as ratchet mechanism. ये कब हुआ था? ये आपका ग्लासगो से आ रहा है, ग्लासगो से रैचेट मैकेनिज्म आ रहा है। पॉइंट टू बी नोटेड, ये सीओपी 27 का नहीं है, ये सीओपी 26 का है, ग्लासगो का है रैचेट मैकेनिज्म। आगे पढ़ते हैं, some countries tried to back out of the 1.5 degree Celsius goal and get rid of the ratchet at COP 27, they did not succeed. ये लोग रैचेट मैकेनिज्म से भागना चाहते थे, पर इनको सीओपी 27 वालों ने पकड़ लिया, बोला कहीं नहीं भागने देंगे। तो याद रखना है हम लोग को, रैचेट इसमें नहीं आया था, ग्लासगो में आया था। तो फिर से मिलने आए 2021 में और फिर 22 में मिलने गए। अब इनको बोला कि अब आपको फिर से अपना कमिटमेंट बताना है। अभी लोग भागना चाहते थे यहां से, इनको पकड़ लिया लोगों ने कि आपको बताना ही पड़ेगा, स्ट्रॉन्गर कमिटमेंट देना ही पड़ेगा। तो रैचेट मैकेनिज्म अभी भी लागू है, पर ये आया कहां से? ग्लासगो से आया था। सीओपी 27 जो मीटिंग हुई थी वो और एक चीज पे अग्री की थी, that safeguarding the food security and ending hunger is a fundamental priority and that communities can better protect themselves from climate effects if water systems are protected and conserved. Last year's Glasgow Climate Pact made no mention of agriculture, food or water. Point to be noted. Glasgow में फूड, एग्रीकल्चर, वाटर का मेंशन नहीं था, पर सीओपी 27 हो कहां रहा था? इजिप्ट, जो पानी के संकट से ग्रसित है, एग्रीकल्चर उसके पास हो नहीं पाता तो वो इंपोर्ट करता है, और हंगर क्राइसिस किसी ना किसी भाग में अफ्रीका में जब है तो होगा ही होगा।
तो ये तीनों चीज इसीलिए ज्यादा इंपॉर्टेंट हो गई क्योंकि ये मीटिंग हो रही थी इजिप्ट में। And hence food, agriculture, water पे अगर कोई प्रश्न आए तो आप दिमाग में रखिएगा ये मीट हो रही थी इजिप्ट में, इसलिए इन पे चर्चा होना ही होना था, ये तय था। ग्लासगो में इसका कोई जिक्र नहीं था, पर यह जिक्र जाके आपका हो रहा है सीओपी 27 में, और लोग कह रहे हैं कि safeguarding food security and ending hunger is a fundamental priority, और पानी का सिस्टम अच्छा बनाना ही पड़ेगा। Okay, the new Indonesia just energy transition, सुनिएगा गौर से, जस्ट एनर्जी ट्रांजिशन पार्टनरशिप पहले क्या है समझ लेते हैं, पहले समझ लेते हैं क्या है जस्ट एनर्जी ट्रांजिशन पार्टनरशिप क्या है। ये एक इनिशिएटिव है किनका, बड़े देशों का, रिच नेशंस का। क्या करने के लिए, रिड्यूस करने के लिए एमिशन, कहां पे, डेवलपिंग कंट्री में। तो जस्ट एनर्जी ट्रांजिशन जो एक प्रोग्राम है वो एक इनिशिएटिव है रिच नेशंस का to accelerate the phasing out of coal and reducing emissions. This initiative is modeled for the South Africa to support South Africa's decarbonization efforts. इनको अपने यहां नहीं करना है, इनको दूसरे के यहां करना है। तो ये बोले मैं आपका जस्ट एनर्जी ट्रांजिशन कराऊंगा, जस्ट एनर्जी ट्रांजिशन पार्टनरशिप है हमारा और आपके बीच में, मैं आपको डीकार्बन कर दूंगा, आपका कोयला खत्म कर दूंगा मैं, आप चिंता मत करो। किसके लिए बनाया इन्होंने? साउथ अफ्रीका का मॉडल बनाया। It aims to reduce emissions in the energy sector and accelerate the coal phase out process. ठीक है। Makes various funding options available for this purpose in identified developing countries. Launch कहां हुआ था? This JETP was launched at COP26 in Glasgow with the support of the United Kingdom, US, France, Germany and the European Union. Following that, G7 has announced कि अभी हम ऐसा पार्टनरशिप इंडिया, इंडोनेशिया, सेनेगल और वियतनाम के साथ करेंगे, वियतनाम के साथ करेंगे। इंडिया ने बोला कोल अभी कहीं नहीं जाने वाला, तो अपना पार्टनरशिप अपने पास रखो। जस्ट एनर्जी ट्रांजिशन पार्टनरशिप कहां आया? ग्लासगो में आया। वो आपसे पूछेंगे कि क्या ये सीओपी 27 का प्रोडक्ट है? नहीं, ये पहले से ही आ चुका था। कब? ग्लासगो के मीट में। ये ग्लासगो के मीट में आ चुका था। अभी नया क्या हुआ सीओपी 27 में? पहले किसके लिए आया? साउथ अफ्रीका के लिए आ चुका था। अभी सीओपी 27 में क्या हुआ? इन्होंने बोला कि हम एक काम करते हैं, हम लोग इंडोनेशिया के लिए लॉन्च कर देते हैं। इंडोनेशिया को अब इन्होंने पकड़ लिया, इंडोनेशिया के लिए लॉन्च कर दिया है। क्या? जस्ट एनर्जी ट्रांजिशन पार्टनरशिप। ये क्या है जस्ट एनर्जी ट्रांजिशन? मान लीजिए फिलोसफी में गए तो जस्ट एनर्जी ट्रांजिशन का क्या मतलब है, सुनिएगा।
जस्ट एनर्जी ट्रांजिशन का क्या मतलब है कि जब आप कोल से नॉन कोल पे जाएंगे, जब आप कोल से नॉन कोल पे जाएंगे तो आपको ये एनर्जी जो है सिर्फ अमीरों को अवेलेबल नहीं करानी है, सिर्फ बड़े व्यापारियों को अवेलेबल नहीं करानी है, परंतु ये सबके साथ होनी चाहिए, ये सबको इक्वली मिलनी चाहिए। ये है जस्ट एनर्जी ट्रांजिशन। आज एनर्जी तेल जब आप लेते हैं तो आपके लिए भी पड़ता है उतना ही जितना दूसरों के लिए पड़ता होगा। जब आप कोयला खरीदते हैं तो भी आप उसी भाव में लेते हैं, पर जब ये ट्रांजिशन हो रहा होगा तो ये लोगों को सोलर, विंड, इन सब को आपको इक्विटेबल बनाना है। ऐसा ना हो कि ये लोगों को आराम से एक्सेस हो जाए और बाकी जो मिडिल क्लास लोग हैं, पुअर क्लास लोग हैं, उनको मिले ही नहीं। तो जस्ट एनर्जी ट्रांजिशन का यही फिलॉसफी है कि ट्रांजिशन ऐसा हो कि इस एनर्जी का भी लाभ, एक्सेसिबिलिटी, अफोर्डेबिलिटी, अवेलेबिलिटी हर क्लास के लिए होना चाहिए, तभी बेहतरीन एनर्जी ट्रांजिशन हो पाएगा। I hope you got this. तो यहां पे हम लोग जस्ट एनर्जी ट्रांजिशन की यही बात कर रहे थे। तो it's a transition to a just energy system seeks to ensure that access to energy is equitable and benefits all members of society rather than primarily benefiting corporations and the wealthy. सिर्फ वेल्दी और कॉर्पोरेट्स की मदद नहीं करनी है, सबकी मदद करनी है। जस्ट एनर्जी ट्रांजिशन है, इंडोनेशिया में ये आने वाला है। आइए आगे बढ़ते हैं। हाँ, ये एक थोड़ा सा हमें इंपॉर्टेंट लगा कि शायद वो भूले भटके अगर एब्स्ट्रैक्ट पूछे तो पूछ सकते हैं। एक्चुअली यूएनएफसीसीसी के अंतर्गत एक लौता प्रोग्राम है, एक लौता द सोल प्रोग्राम, जिसका नाम है Koronivia. Koronivia joint joint work for agriculture. UNFCCC के अंतर्गत एक लौता प्रोग्राम है जो एग्रीकल्चर की बात करता है, to focus on agriculture and food security. This is called as KJWA. This is Koronivia Joint Work for Agriculture. अब बाकी के देश बोलते हैं कि एग्रीकल्चर की बात यहां क्यों करते हैं आप लोग, इसकी बात कहीं और कर लेना, आप यहां पे क्यों कर रहे हैं? भारत ने भी बोला कि यहां क्यों कर रहे हैं इसकी बात। तो ये लोग लेके आना चाहते हैं कि Koronivia joint work for agriculture बन जाए, इसके तहत ये लोग कुछ एग्रीकल्चर पे यूएनएफसीसी के तहत कुछ सैंक्शन लेके आएंगे या कुछ बातें करेंगे। तो भाई जो और लोग हैं वो एग्रीकल्चर बेस्ड कंट्री, उन्होंने बोला नहीं अभी ऐसा नहीं होगा।
तो सीओपी 27 में फिर से अभी चार साल का लीज मिल गया है, given another four year lease by establishment of the four year Sharm el Sheikh joint work on implementation of climate action on agriculture and food security. तो इन्होंने बोला ठीक है, we are working for it, तो अभी आपको एक और लीज दे देते हैं हम चार साल का। तो अभी वही यहाँ पे मिला है, जब तक ये आपका शर्म अल शेख इजिप्ट का काम चल रहा है तब तक बोला कोई बात नहीं, we are giving you another four year lease by establishment of the four year Sharm el Sheikh joint work on implementation of climate action on agriculture and food security. एक बात तय है, हाँ एक बात तय है कि शायद they are going to bring in agriculture also now into the UNFCCC framework, क्योंकि कार्बन एमिशंस और ये सब आपका एग्रीकल्चर भी बहुत अच्छे से कर रहे हैं। अभी तक हमारा ध्यान बाकी जगहों पे था, पर अब इनका ध्यान धीरे धीरे एग्रीकल्चर के ऊपर आ रहा है। भारत कैसे इस चीज को ट्रीट करेगा we will understand अभी मेंस का पार्ट, बट अभी के लिए ठीक है, वी आर वर्किंग. एक यूएनएफसीसी के अंतर्गत एक केजेडब्ल्यू है जहां पे हम लोग कोशिश कर रहे हैं एग्रीकल्चर फूड सिक्योरिटी को भी यूएनएफसीसी के अंतर्गत लाने का, ये हम लोग का सबमिशन हो सकता है। So this is the joint work for agriculture and this is the programme under UNFCCC. वो आपसे क्या पूछ सकते हैं कि Koronivia joint work for agriculture is under FAO, वो पूछ सकते हैं आपसे, वो पूछ सकते हैं कि ये अंडर आपका यूएनसीसीडी है, यूएनसीसीडी है, पूछ सकते हैं। United Nation Convention to Combat Desertification पूछ सकते हैं, यूएनसीसीडी के अंतर्गत है। आधे लोग तो यही धाराशायी हो जाएंगे, भाई हमें नहीं पता है, we don't know about this. पता होगा भी कैसे, इतना हम लोग डिटेल में थोड़ी ना हर चीज याद करते हैं, पर आप बस सिंपल याद रखिए कोरोनिविया क्या है, एग्रीकल्चर के लिए एक्शन प्लान है। ये किसके अंतर्गत है, यूएनएफसीसी के अंतर्गत है, एक लौता ऐसा प्रोग्राम है यूएनएफसीसी के अंतर्गत। That is the only thing that you have to remember here. चलेगा, चले आगे, आइए आइए आगे चलते हैं और देखते हैं इस टॉपिक के बारे में जो I feel again is important. OTEC क्या है, ओटेक अभी समझते हैं। National Institute of Ocean Technology है जो कि मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेस के तहत, इसको देख लीजिएगा। एनआईओटी क्या है, एस्टैब्लिश्ड इन 1993, इसलिए और इंपॉर्टेंट है। ये एक ऑटोनोमस सोसाइटी है, it's an autonomous society under Ministry of Earth Sciences. ये ऑटोनोमस सोसाइटी है under Ministry of Earth Sciences, managed by a governing council and is headed by a director जो कि चेन्नई बेस्ड है। इसका मेजर एम क्या है, develop reliable indigenous technologies to solve various engineering problems associated with harvesting of non-living and living resources in India's exclusive economic zone, which is about two-thirds of the land area of India.
तो इसका खास मकसद है कि कैसे अपने लिविंग या नॉन लिविंग रिसोर्सेज जो कि ओशन के, उसको कैसे यूज किया जाए बेनिफिट के लिए, कैसे उसको हार्वेस्ट किया जाए अच्छे से। एनआईओटी उसके लिए आया है। 1993 autonomous society under ministry of earth sciences. Clear है? अभी क्या किया, it is establishing India's first OTEC plant. First OTEC plant अभी एस्टैब्लिश हो रहा है। ओटेक प्लांट क्या है, आइए जल्दी से देख लें। We have not discuss this ना ओटेक प्लांट। ये पानी है, ओशन थर्मल एनर्जी कन्वर्जन। आइए देखते हैं ये किस पे रिलाई करता है। Based upon the temperature differences, the temperature differences that exist in the oceanic layers. ये टॉपिक हुआ है क्या? ओटेक हो गया है? एक बार चेक करिएगा, टॉपिक ओटेक हुआ है क्या? जब तक चेक करिएगा, I am just giving, giving out. तो इसमें क्या हो रहा है, टेम्परेचर डिफरेंस को यूज करते हैं। यहां पानी ठंडा है और यहां पानी गर्म है, यहां पानी ठंडा है और यहां पानी गर्म है। हाँ, पर हम लोग इसको अच्छा यहां नहीं किए होंगे, यहां नहीं किए होंगे, यहां पे नहीं हुआ होगा, ठीक है। करंट चाचा में आजकल बहुत कुछ हो रहा है। तो यहां ठंडा है और यहां पे गर्म पानी है। हम लोग क्या करेंगे, कोशिश करते हैं कि इस टेम्परेचर डिफरेंस को यूज करेंगे, और इस टेम्परेचर डिफरेंस को यूज करने के लिए हम लोग कोशिश कर रहे हैं, we are putting in some things here. अब जैसे ही पानी मान लीजिए हम लोग ऊपर पंप इन करते हैं, पंप इन करते हैं, ये पानी कोशिश हम लोग करते हैं कि वेपर बन जाए। ये पानी को हम लोग कोशिश करते हैं वेपर बन जाए। वेपर बनता कैसे, आपको ऐसे नॉर्मली भी पता है, the water evaporates almost at all the temperatures. अब टेम्परेचर जितना बढ़ाएंगे उतना ज्यादा आपका इवेपोरेट होगा। तो हमारा टेम्परेचर डिफरेंस हम यूज करते हैं और पानी इवेपोरेट करने की कोशिश करते हैं। जैसे ही पानी इवेपोरेट होता है हम लोग कोशिश करते हैं उसको पुश इन करते हैं यहां से, whatever turbines etcetera we fix in here, वो टर्बाइन मूव करता है और ये वाटर को हम वापस से छोड़ देते हैं। ये वाटर वापस से कोल्ड में जाता है, कंडेंस होता है और वापस से यही साइकिल आपकी चलती रहती है। तो ये ओशन थर्मल एनर्जी कन्वर्जन है, in which what we are doing is we are using the difference of the temperature in the layers of the water. भाई ऊपर का टेम्परेचर वाकई में गर्म होगा, आप नीचे जाएंगे तो ठंडे पानी की तरफ ही जा रहे होंगे।
थोड़े बहुत भी टेम्परेचर डिफरेंस में ओटेक को हम वर्क करा लेते हैं और ये अपने आप सिस्टम फिर चलने लगता है। So what we are doing is we are having, we are having this in your, अभी एक पूरा प्लांट लगाया जा रहा है लक्षद्वीप के आइलैंड के पास, और हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि इसकी एनर्जी को हार्नेस करेंगे। अब हम लोग और क्या कर रहे हैं, हम लोग यहां पे जो वाटर को ठंडा कर रहे होंगे, या जब पानी आपका वेपर बन चुका है, अभी जब पानी वेपर बन चुका है तो अब इसको कंडेंस करेंगे। जब पानी कंडेंस होगा तो अपने प्योर स्टेट में आ जाएगा, कंडेंस करेंगे तो प्योर स्टेट में आ जाएगा। इस प्योर स्टेट को हम लोग कलेक्ट करके पोर्टेबल वाटर बना लेंगे, मतलब लगभग ये डीसैलिनाइजेशन भी हो जाएगा। डीसैलिनाइजेशन भी हो गया पानी का। एनर्जी तो हमें मिल ही सकती है टरबाइन मूव करने के लिए, यहां डीसैलिनाइजेशन भी हो रहा है पानी का, यहां डीसैलिनाइजेशन भी हो जाएगा। तो ओटेक क्या है? ओशन थर्मल एनर्जी कन्वर्जन। हम लोग टेम्परेचर लेयर्स के बीच का यूज करते हैं और कोशिश करते हैं कि पानी गर्म रहे, वेपर बने, वो यहाँ पे कंडेंस करके हम लोग यूज भी कर सकते हैं पोर्टेबल के लिए, और उसको ठंडा करके वापस से भी चालू कर सकते हैं, इसमें जाता रहे। या फिर अगर इधर नहीं भी भेजना है तो आप लगातार पंप इन कर सकते हैं वाटर, और यहाँ पे आप आउटलेट लगा के अपना कंडेंस्ड पानी को कलेक्ट करता रह सकते हैं। So this is what is your OTEC जो प्लांट आपका लगता है। So we are putting at capacity 65 kilowatts in Kavaratti, Lakshadweep. This plant will power the 1 lakh liter per day low temperature thermal desalination plant which converts sea water into potable water. तो हम जो ओटेक लगा रहे हैं आपका, जो ओशन थर्मल एनर्जी कन्वर्जन करेगा, वो पावर करेगा 1 लाख लीटर पर डे वाले प्लांट को, which is we are putting at, at the Lakshadweep. The plant is the first of its kind in the world as it will generate drinking water from sea water using indigenous technology, green energy and environmentally friendly processes. तो ओटेक का यूज करते हुए what we are generating, we are generating even the potable water. इसलिए इसको कहा जा रहा है ये एक लौता अपना, एक पहला और एक बेहतरीन अपना तरीके का पूरे वर्ल्ड का एक प्रोग्राम है जो ड्रिंकिंग वाटर जनरेट कर रहा है। Got it? So this is your OTEC वाला idea. Now, OTEC is a process for producing energy by harnessing the temperature differences between ocean surface water and the deep oceanic water. सही हमने आपको बताया, ओशन का ऊपर का पानी गर्म रहेगा, नीचे का ठंडा रहेगा, तो बार-बार एक साइकिल हम लोग ऐसे चलाते रहेंगे। And the oceans are huge heat reservoirs, ये हमें पता ही है भाई, 70% से ज्यादा अगर वाटर है आपके पास तो ह्यूज वो एनर्जी रिजर्वायर तो होगा ही होगा, क्योंकि सन की एनर्जी इतनी आ रही है वो आपके पानी में ही स्टोर रहती है, पानी में ही स्टोर रहती है, उसको हम यूज करने की कोशिश कर रहे हैं। लैंड से तो एनर्जी तुरंत निकल जाती है, पर पानी में स्टोर रहती है और धीरे-धीरे निकलती है, उसी एनर्जी को हम लोग यूज करने की कोशिश कर रहे हैं।
As India is geographically well placed to generate ocean thermal energy with around 2000 kilometers of coastal length along the South India coast, where a temperature difference of about 20 degrees Celsius is available throughout the year, हमारे पास जो पोटेंशियल है वो कहा जाता है 1,80,000 मेगावाट का पोटेंशियल है, considering 40% of gross power for the parasitic losses. हमारे पास 1,80,000 मेगावाट का पूरा ये पोटेंशियल है। एक बार फिर से देखिएगा, इसमें दो सिस्टम होते हैं, बहुत डिटेल में नहीं जाना चाहिए। एक आपका ओपन सिस्टम होता है और एक आपका क्लोज सिस्टम होता है। कई बार क्या होता है, इसमें आप कोई फ्लूइड यूज करते हैं, कोई फ्लूइड जैसे मान लीजिए आप अमोनिया यूज करते हैं, कोई भी ऐसा फ्लूइड यूज करते हैं मान लीजिए। अब वो क्या हुआ, जैसे इस लेयर से गुजरा वो फ्लूइड, यहां पे आपको लगा कि वार्म है, ये आपका लिक्विड जो है या जो भी फ्लूइड रहा होगा गैसियस बन गया, तेजी से मूव करता है, टरबाइन मूव करता है, तो एनर्जी प्रोड्यूस हो सकती है। एक ये भी तरीका है। या पानी को ही हम पंपिंग करके कोशिश करते हैं घुमाने का, यहां पे हम ऐसा कॉइल लगाते हैं जिसपे उसको कंडेंस कर ले और कलेक्ट कर ले अपना pure water. Both the things can happen. Open system भी होता है, क्लोज सिस्टम भी होता है, दोनों जगह से वर्क कर सकता है ये। और इसमें हम कोई ऐसा केमिकल भी यूज करते हैं जो कि वोलेटाइल होता है, एनर्जी जैसे टेम्परेचर डिफरेंस डिटेक्ट करता है वो चेंज कर लेता है अपने स्टेट को। We use that chemicals also in here. तो अब एक सवाल ये भी बन सकता था, पहले ये देख लेते हैं। Two of the biggest advantages of this OTEC are that it produces clean, environmentally friendly renewable energy, and unlike the solar plants which can't work at night and wind turbines which work only when it is windy, OTEC can produce energy at all times. ये आपका prelims का alert है. This is your PT alert. OTEC can produce energy at all the times. It can produce energy at all times. ये हर समय प्रोड्यूस कर सकता है एनर्जी ओटेक, क्योंकि वो बना रहेगा, डिफरेंस तो बना रहेगा। अगर सन नहीं भी है तो डिफरेंस धीरे धीरे ही कम होता है, फिर सन आ ही जाएगा। तो आपका it can work at all times as compare to solar and wind, ये प्रश्न आ सकता है। दूसरा, अब इसमें हो सकता है वो आपसे पूछ लें कि ओटेक की क्या हो सकते हैं दिक्कतें सामने क्या आती हैं। तो ये एक एफएक्यू सेक्शन था, वहां से मिला है कि withdrawal and discharge of water. अगर आप 100 मेगावाट की फैसिलिटी बताते हैं तो वो 10 से 20 billion gallon per day use करेगा warm surface water and cold water from a depth of approximately 3300 feet या 1000 meters. The impact of discharging this large volume of water in the ocean needs to be better studied. The water discharged from OTEC facilities will be cooler, denser and more nutrient rich due to the composition of the deep cold water being different from the receiving waters. तो इनका कहना है कि जब आप पानी को यूज कर रहे होगे तो हो सकता है उसका कंपोजिशन चेंज हो जाए, उसमें कुछ न्यूट्रिएंट मिक्स आप कर देंगे, इसकी वजह से जब आप उसको डिस्चार्ज करेंगे तो वो बहुत अलग हो सकता है। Nutrient rich water would likely be discharged at a depth where the ambient water is warmer and oligotrophic.
The resulting indirect and cumulative impacts to marine biota and the dynamics. अब कहानी ये है कि जब आप उसमें कुछ ऐड करके उसको डिस्चार्ज करेंगे तो बायोटा खराब कर सकता है, वहां पे काफी चीजें वो बदल सकता है, उसका टेम्परेचर अलग हो सकता है, तो धीरे धीरे ये इंपैक्ट ला सकता है आपका बायोलॉजिकल चीजें पे वहां पे। एक ये पॉइंट निकला था। दूसरा है, screens are needed for both the warm and cold water intake systems to prevent debris and larger species from entering an OTEC facility. Impingement may occur when organisms become trapped against the intake screen. तो जहां से हम लोग पानी खींच के सकिन कर रहे होंगे वहां कोई स्पीशीज फंस जाए जाके, तो ये भी एक प्रॉब्लम इनको दिख रही थी कि वो चूंकि खींच रहा होगा लगातार पानी, तो हम लोगों को कुछ ऐसी स्क्रीन्स लगानी पड़ेंगी जिससे शायद हम एनिमल्स या ऑर्गेनिजम्स को अंदर ना खींच लें। तीसरा, biocide treatment. The warm water that is used in the OTEC facility would needed to be treated with a biocide, मान लीजिए क्लोरीन डालते हैं, to maintain the efficiency of the heat exchangers in the OTEC facility. अब ये जो बायोसाइड आप डाल रहे हैं इसको तो आप डिस्चार्ज करेंगे, पानी खराब होगा फिर से। Other potential impacts, the electromagnetic field of the cable bringing the electricity to the shore may impact navigation and other behaviors of marine organisms. तो आपके marine organisms का behavior change हो सकता है because of the cables that you are laying down in the oceanic water. तो ये बहुत फार प्रोबेबल वाला लग रहा था कि ये FAQ section हमें मिला। तो अगर वो पूछे तो आपके दिमाग में हो सकता है कि ऐसा नहीं कि इसका कोई दिक्कत नहीं है, दिक्कत तो हर ही चीज का होता है, बट ये अगर हमें पूछता तो ब्रॉड थोड़ा आप सोच सकते हैं कि भाई पानी बहुत ज्यादा उसको ले रहे हैं, अब डिस्चार्ज करेंगे तो हो सकता है वो क्लोरीन मिक्स वाटर होगा, न्यूट्रिएंट मिक्स वाटर होगा, हो सकता है गर्म पानी होगा, अलग टेम्परेचर उसका हो सकता है, जिससे कि हमारा बायोलॉजिकल रिसोर्सेज पे इंपैक्ट पड़ सकता है। सो सिंपल पॉइंट जो आप देख के समझ जाएंगे अबाउट ओटेक। अब इसी के सिलसिले में आपको ये भी अगर पता हो, this IIT Madras researchers have developed an ocean wave energy converter that can generate electricity from sea waves. अच्छा, अब ये देखिएगा, ये सी वेव से जनरेट कर रहा है एनर्जी, इसका नाम कोई बता सकता है क्या? Anyone who can let me know the name of this? IIT Madras ने बनाया इसको, कोई बता सकता है क्या? सिंधु, अब बताइए, एनीवन बता दीजिए एक बार। अरे ये तो आपको सब पता ही है। नहीं नहीं नहीं, ये एक बनाया है आईआईटी मद्रास के रिसर्चर्स ने, they have developed an ocean wave energy converter, यही बनाया है, नाम भी अच्छा है।
सोचेंगे मिल जाएगा आपको। Sindhuja, Sindhuja, so this is Sindhuja that they have created. तो अभी क्या होगा, देखिए क्वेश्चन कैसे बनेगा। आप ओटेक पढ़ रहे थे जहां पे हम ओशन थर्मल एनर्जी कन्वर्जन की बात कर रहे थे। सिंधुजा क्या है? वेव एनर्जी कन्वर्टर है। ये वेव एनर्जी कन्वर्ट करता है। ये आपका ओटेक नहीं है, ये वेव एनर्जी कन्वर्टर है। तो आपको ये छोटा पॉइंट यहां पे याद रखना होगा, this is your wave energy converter, ये आपका ओटेक नहीं है। दे वुड आस्क यू कि सिंधुजा जो है वो ओटेक पे वर्क करता है। सिंधुजा ओटेक नहीं है। सिंधुजा एक तरह से आपका एक फ्लोटिंग इन्होंने कुछ एक बना रखा है which can generate electricity but from the waves. ये वेव्स आके हिट करेंगी, उससे जनरेट करेंगी। तो ये याद रखिएगा, ये वेव एनर्जी कन्वर्टर है, कंफ्यूज मत होइएगा। It's your wave energy converter and not OTEC वाला। ये ओटेक नहीं है, ये वेव एनर्जी कन्वर्टर है, ठीक है। तो यहां कंफ्यूज वो कर सकते हैं आपको। आइए दो तीन चीज और है इसमें। एक तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल 14 आपको याद ही होगा, conservation sustainable use of the ocean seas and marine resources, ठीक है। एसडीजी 14 अपने दिमाग में रखे रहिएगा। एसडीजी 14 क्या है आपका? ओशनिक चीजों से रिलेटेड है। 13 क्या है आपको पता ही है, 13 आपको याद ही होगा। एसडीजी 13 क्या है आपको पता है, एसडीजी 13 क्या है आपको पता है, और एसडीजी 6 क्या है ये भी बता दीजिए। आपको यहां पे 14 याद रखना है जो कि है आपका sustainable use of the marine resources. अब ये भी बता दीजिए एसडीजी 13 क्या है। 13 आपको पता ही है, डिजास्टर क्लाइमेट चेंज इसी से रिलेटेड होगा। <clears throat> और एसडीजी 6 क्या है ये बता दीजिए। एसडीजी 6 क्या है ये बता दीजिए। What is SDG 6? SDG 6 क्या है ये बता दीजिए। क्लीन वाटर। 6 क्या होगा? क्लीन वाटर सैनिटेशन होगा। रिलेट कर लीजिए। 14 क्या है मेरा? ओशन के लिए है। ये क्या है? क्लीन वाटर। एसडीजी 6 क्या है? क्लीन वाटर सैनिटेशन। और एसडीजी 13 क्या है मेरा? Climate change. आइए देखते हैं कावरत्ती कहां है। ये देखिए, आप केरला से वेस्ट की तरफ चलेंगे, ये कोचीन है, इससे नीचे की तरफ जाते हैं साउथ में तो मिनिकॉय दिखता है। ये रहा मेरा कावरत्ती जहां पे ये प्लांट लगाया जाएगा। कावरत्ती, ये रहा कावरत्ती। अगर आपको फ्लाइट लेके जाना है तो सिर्फ एक ही जगह जहां आप उतर सकते हैं वो है अगाती। अगाती पे ही एयरपोर्ट है या उसको एयरड्रोम कहते हैं। अगाती, इसी पे आपको एरोड्रोम मिलता है। कावरत्ती उसके साउथ में है। कावरत्ती ये पूरा लक्षद्वीप ग्रुप ऑफ आइलैंड्स है, बस एक भाग अलग हो गया मिनिकॉय। अब आप जल्दी से बता दीजिए कि कौन सा चैनल अलग करता है मिनिकॉय को। आप जब तक बताएंगे हम आपको दिखाई देते हैं। देखिएगा, मालदीव्स को लक्षद्वीप के पूरे ग्रुप से अलग करता है 8 डिग्री चैनल।
और सबसे साउथ वाला जो मेरा आइलैंड है लक्षद्वीप का वो है मिनिकॉय। मिनिकॉय को 9 डिग्री अलग करता है बाकी के लक्षद्वीप के आइलैंड से 9 डिग्री। तो 8 और 9 यहां है, और हमने आपको बताया था किसी जमाने में कि 10 यहां पे है, 8 9 वहां पे है, 10 यहां पे है। 8 क्या अलग करता है मालदीव्स को मिनिकॉय से, मिनिकॉय को 9 डिग्री अलग करता है पूरे लक्षद्वीप से। 10 में फिर हम आते हैं अपने अंडमान में, अंडमान को हम देखते हैं तो निकोबार को अलग करता है पूरे अंडमान के ग्रुप से 10 डिग्री चैनल। डंक हमने आपको बताया था साउथ को लिटिल से अलग करता है डंकन पैसेज, साउथ को अलग करता है आपका, अ, दिस लिटिल अंडमान से डंकन पैसेज। हो गया, याद हो गया? जल्दी से रिवीजन कर लीजिए, याद हो गया होगा। Is it fine, fine with everyone? चलिए अब एक स्पीशीज देख लेते हैं। इस स्पीशीज का नाम है red panda. Red panda, panda की बात की जाए, there are only two different panda species in the world, the giant pandas and the red pandas. The giant pandas and the red panda, हम लोग रेड पांडा की बात कर रहे हैं, the state animal of Sikkim. They are shy, solitary, arboreal animals and considered an indicator species of ecological change. Sikkim का स्टेट एनिमल। इंडिया में आपको हिमालयन रेड पांडा भी मिलते हैं, चाइनीज रेड पांडा भी मिलते हैं। सियांग रिवर जो आपकी अरुणाचल प्रदेश से बहती है वो इनको दो हिस्सों में डिवाइड करती है, मतलब एक तरफ आपके हिमालयन रह जाते हैं, एक तरफ आपके चाइनीज रह जाते हैं। It is found in the forest of India, Nepal, Bhutan and the northern mountains of Myanmar and southern China. तो ऐसा नहीं कि बस इंडिया में ही रेड पांडा, पूरे उस बेल्ट पे आपको रेड पांडा मिलते हैं। The number of red pandas has been declining in the wild, even in the Singalila. अब ये नाम कुछ आने वाले हैं, Singalila and the Neora Valley National Parks, the two protected areas where the endangered mammals is found in the wild is West Bengal. Singalila और Neora Valley National Park, West Bengal, जहां पे इनका अच्छा खासा पॉपुलेशन पाया जाता था, वहां पे भी कम हो रहा है रेड पांडा। आइए इसके बारे में कुछ चीजें और आपको बता दें। इंडेंजर्ड है, इंडेंजर्ड है रेड पांडा, इंडेंजर्ड है और शेड्यूल 1 में प्रोटेक्टेड है। इट इज इंडेंजर्ड और शेड्यूल 1 में प्रोटेक्टेड है। अपेंडिक्स 1 है साइट्स का, साइट्स का अपेंडिक्स 1 है। आईयूसीएन रेड लिस्ट इंडेंजर्ड है। तो रेड पांडा देख के मत सोचिएगा कि रेड क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, it's endangered, it's endangered. Clear है? जायंट पांडा वैसे तो नहीं पूछेगा, वल्नरेबल है, आपको ये याद रखना है। रेड पांडा ही पूछने की उम्मीद है, इंडेंजर्ड है, आपको याद रखना है, इट्स इंडेंजर्ड। खैर अगर आपने ये देख लिया तो आपको एक चीज और पता होनी चाहिए, पद्मजा नायडू हिमालयन जूलॉजिकल पार्क ने एक काम चालू किया था जिसमें they wanted these pandas, 20 pandas They breeded there and they wanted to leave them into the forest. About 5 years to the forest, released 20 of these furry mammals in about 5 years to the forest. Padmaja Naidu Park Darjeeling में है, one of the high altitude zoos in the country, और ये काफी सक्सेसफुल रहा है कैप्टिव ब्रीडिंग करने में ऑफ दीज रेड पांडास। याद रखिएगा Padmaja Naidu, Padmaja Naidu national park, sorry zoological park in Darjeeling. इन पांडा को कहां छोड़ा जाएगा? सिंगलीला नेशनल पार्क में, सिंगलीला नेशनल पार्क में, which is the highest protected area which is situated in the West Bengal. Singalila National Park की बात की जाए, located at the Singalila Ridge in the Darjeeling district and it's the highest altitude park in the West Bengal. Initially a wildlife sanctuary, पर इसको बाद में नेशनल पार्क का दर्जा दे दिया गया था 1992 में। आइए देखते हैं कहां की हम लोग बात कर रहे हैं। ये है न्योरा वैली, ये है आपका न्योरा वैली, ये है जल्दापारा, यहीं पे है आपका बक्सा, ये वेस्ट बंगाल है, ये वेस्ट बंगाल है। यहीं पे आपको दिख जाएगा Singalila, this is Singalila, the northern most part, Neora, Singalila, Neora, Jaldapara, Buxa, Singalila, Neora, Jaldapara, Buxa, Singalila, Neora, Jaldapara, Buxa, ये चार तो ऊपर ही हैं आपके। थोड़ा सा उसी के आसपास आप देखेंगे गोरुमारा भी आपको मिल जाएगा और नीचे आपका सुंदरबंस यहाँ पे है। So these are the 6 national parks. This is your Singalila, Neora, Gorumara, Jaldapara and Buxa, Jaldapara and Buxa. तो कोशिश करिएगा अगर याद हो जाए आपको तो। और ये दार्जिलिंग डिस्ट्रिक्ट ही है पूरा, तो आपका सिंगलीला हो, नियोरा हो, जल्दापारा हो, बक्सा हो, गोरुमारा हो, सब आपका वहीं पे है, दार्जिलिंग डिस्ट्रिक्ट में ही है। तो कभी दार्जिलिंग घूमने जाइएगा तो आराम से इंजॉय करिएगा, सिंगलीला से गुजरिएगा, नियोरा में थोड़ा बहुत झांक लीजिएगा, and then you have got your Gorumara, Buxa and Gorumara and your Jaldapara. Jaldapara clear हो गया? Is it fine? हम लोग अभी कुछ, आ, मैडोर मैप्स करेंगे अभी, सो नेशनल पार्क से एक बार रिविजिट कर लेंगे and we will have the rivers and etcetera things. एक ट्रिक भी है इसको याद करने का, हम लोग मैडोर मैप्स में कर लेंगे। सुबह अभी इसी चैनल पे फिर से चालू कर रहे हैं, सुबह या 6:30 बजे होगा कभी भी, will do that for prelims only. तो ये आपका नियोरा, जल्दापारा, बक्सा, गोरुमारा, ये आप देख सकते हैं सिंगलीला, ठीक है, डन। आइए नीलगिरी ताहर इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि इसके लिए एक प्रोजेक्ट नीलगिरी ताहर चालू किया गया है। आइए पढ़ना होगा हम लोग को। प्रोजेक्ट नीलगिरी ताहर चालू हुआ है, कौन है आइए देख लेते हैं। नीलगिरी ताहर को पहले आराम से दर्शन कर लीजिए। This is our Nilgiri tahr. Tamil Nadu government ने इनके लिए एक प्रोजेक्ट नीलगिरी ताहर चालू किया है। इनका लोकल नाम होता है वरायाडू, वरायाडू इनका लोकल में इनको नाम दिया गया है वरायाडू। एंड this are Nilgiri tahr या नीलगिरी आइबेक्स भी बोलते हैं, नीलगिरी आइबेक्स, नीलगिरी ताहर, वरायाडू। आइए, also known as Nilgiri ibex, endangered है, पहला चीज इंडेंजर्ड है, क्रिटिकल इंडेंजर्ड नहीं, इंडेंजर्ड है। Listed under schedule 1 of the wild life protection act.
The adult males of the Nilgiri tahr species develop a light grey area और सैडल, इसीलिए इनको सैडल बैक्स भी कहा जाता है। तो कुछ आपको लगेगा लाइट ग्रे एरिया पैच बना हुआ, इसीलिए इनको सैडल कहा जाता है, सैडल बैक्स कहा जाता है। स्टेट एनिमल ऑफ तमिलनाडु कहां पाए जाते हैं? Open mountain grasslands habitat of the rain forest eco region. Shola area जो है माउंटेन मतलब माउंटेन से रिलेटेड है, शोला ग्रासलैंड में पाए जाते हैं। Endemic to the Nilgiri hills and southern portion of the Western Ghats. Endemic है कहां? नीलगिरी हिल्स के एंडेमिक है। कहां के एंडेमिक है? नीलगिरी हिल्स के, मतलब तमिलनाडु और केरला में ढूंढिए मिल जाएंगे आपको। नीलगिरी हिल्स के एंडेमिक हैं नीलगिरी ताहर। क्या है इनका स्टेटस? आपको पता होगा इंडेंजर्ड है, इंडेंजर्ड। किस लिए हमें प्रोजेक्ट लॉन्च किया है? नीलगिरी पॉपुलेशन को अच्छे से पढ़ना है, नीलगिरी ताहर के पॉपुलेशन को पढ़ना है, रीइंट्रोड्यूस करना है tahars into their historical habitats, address the proximate threats to them that they have, increase the public awareness. The project is somewhere around 25 crore, कोई पूछेगा नहीं आपसे, और 2022 से लेकर 2027 तक चलेगा। तो या तो आप 2027 में अटेम्प्ट दे रहे हो तब पूछेगा, या फिर आपसे अभी पूछ लेगा ये। नीलगिरी ताहर याद रखिएगा। आइए, नीलगिरी ताहर के लिए खास करके एक नेशनल पार्क है जिसका नाम है मुकुर्ती। अगर आपको ये मैप सही से शायद नहीं दिख रहा होगा, पर मुकुर्ती याद रखिएगा, Mukurthi national park, Mukurthi national park आपको याद रखना है। एक काम करते हैं, थोड़ा दिमाग में आपके घुसाने की कोशिश करते हैं। आइए, तमिलनाडु मान लीजिए, मेरा तमिलनाडु का ये वाला पार्ट आप मान लीजिए, तमिलनाडु ये पूरा पार्ट है। हम लोग इससे नॉर्थ वेस्ट में चलेंगे। आपका मान लीजिए कर्नाटक, केरला, तमिलनाडु का ट्राई जंक्शन मान लीजिए, कर्नाटक, केरला, तमिलनाडु का ट्राई जंक्शन है। इसी ट्राई जंक्शन में आपको पड़ता है नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व। ये नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व है। नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व के आप वेस्ट में जाएंगे, एकदम वेस्टर्न मोस्ट पार्ट देखेंगे तो आपको वहां पे दिखेगा Mukurthi national park, Mukurthi national park, Mukurthi national park, Eravikulam national park में ठीक है होगी। मुकुर्ती तो इनके लिए जाना चाहता है, मगर मुकुर्ती को इनके लिए बनाया गया था, तो मुकुर्ती नेशनल पार्क इनके लिए घोषित किया गया था, which is located in the northwest corner of the Tamil Nadu in the Western Ghats mountain range. It is also part of the Nilgiri Biosphere Reserve. ये इंपॉर्टेंट है कि नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व का ये पार्ट है। कैसा दिखता है देखने में? शोला ग्रासलैंड यहां पे आपको दिखेंगे, माउंटेन ग्रासलैंड दिखेंगे। क्या है शोला, अभी हम दिखाते हैं आपको, दिखा नहीं पाएंगे, समझा देंगे। तो शोलाज आपको यहाँ पे दिखते हैं। And this is area which is having a high altitude area of high rainfall, near freezing temperatures and high winds. ये है आपका मुकुर्ती वाला एरिया।
अच्छा, now this the main reason behind establishing a national park in the place was to protect the Nilgiri tahr को बचाने के लिए बनाया गया था, क्योंकि कहा जाता है कीस्टोन स्पीशी है। कीस्टोन स्पीशी का क्या मतलब होता है? ये यहाँ के इकोसिस्टम के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है। कीस्टोन स्पीशी वो हर स्पीशी होती है जो वहां के इकोसिस्टम के पॉपुलेशन को कंट्रोल में रख सकती है या कंट्रोल करती है, वो वहां के लिए बड़ी इंपॉर्टेंट है। That's a keystone species of that. जैसे ह्यूमन बीइंग भी कीस्टोन स्पीशीज है, वैसे ये लोग भी कीस्टोन स्पीशीज होते हैं। वो हर स्पीशी जो किसी और के पॉपुलेशन को रेगुलेट कर सकती है वो कीस्टोन स्पीशी होती है। The park has also the distinction of being a UNESCO World Heritage Site because it is part of the Western Ghats. तो ये वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी है आपका। Park generally slopes towards the east and south, receiving water from Bilithadalla Pikara. Pikara river important है, याद रखिएगा, पिकारा नदी से पास करती है, and Kunda rivers and the upper Bhavani and Mukurthi reservoirs which flow through the park. आप पिकारा नदी याद रखिएगा, Pikara river flows through Mukurthi national park. Mukurthi national park से पिकारा नदी निकलती है, याद रखिएगा, पिकारा, पिकारा फ्लोज थ्रू मुकुर्ती, ठीक है। So that is there. I would like to show you, अब इसमें कुछ दिख नहीं रहा है बहुत अच्छे से, कोशिश करते हैं हम एक बार, कोशिश करते हैं। I think if I have another map here, नहीं मैप नहीं है। uh, हम एक काम करेंगे, अगले session में आपको ठीक से थोड़ा मैप दिखा देंगे तो आपको और क्लियर हो जाएगा। तो uh, आपको एक दो चीज, जैसे ये भवानी रिवर यहाँ पे एक है, दिखनी चाहिए, I am not able to find also, पर ठीक है, I let you know. यहाँ पे uh, एक रिवर पिकारा तो आप याद रखिएगा, I will show you there, Pikara तो आप याद रखिएगा। एंड this is शोला के बारे में आपको बता दें तो शोला आपके जो ग्रासलैंड्स होते हैं, अगर वो पूछे आपसे तो याद रखिएगा ये ट्रॉपिकल माउंटेन फॉरेस्ट होते हैं, ट्रॉपिकल माउंटेन फॉरेस्ट होते हैं। अब यहाँ पे पेड़ आपको वैसे नहीं मिलते जैसे ट्रॉपिकल फॉरेस्ट में आप देखेंगे, बहुत बड़े-बड़े पेड़ नहीं मिलते हैं, स्टंटेड पेड़ मिलते हैं, बहुत बड़े पेड़ नहीं मिलते, स्टंटेड पेड़ मिलते हैं। और कहा जाता है कि ये लगभग आपके बड़े ग्रासेस होते हैं। तो shola vegetation are tropical mountain forest found in the Western Ghats, separated by rolling grasslands in the high altitudes. तो क्या होगा कि आपका हाई ऑल्टीट्यूड जैसे मान लीजिए है तो आपका रोलिंग ग्रासलैंड ऐसा बनेगा, फिर आपको कुछ एक माउंटेन फॉरेस्ट टाइप थोड़े से दिख जाएंगे, फिर आपका रोलिंग ग्रासलैंड होगा, फिर आपको फॉरेस्ट टाइप दिख जाएंगे। हालांकि यहाँ पे जो पेड़ होते हैं उनकी बहुत ज्यादा हाइट नहीं होती है, they are having very dwarf height as compare to the tropical forest. Vegetation is double layered story with closed canopy which hardly permits a single ray of sunlight to penetrate. हाँ, डेंस होते हैं, they are dense but they are not as high as the tropical और evergreen forest that you might be looking for. पर हाँ, ये आपका ट्रॉपिकल, लगभग आपका ट्रॉपिकल थोड़ा बहुत मेल खाते हैं, पर होते लगभग आपके सॉर्ट ऑफ ड्वार्फ ट्रीज है वहां पे। तो शोला को आप याद रख सकते हैं, they are the tropical mountain forest, these are the shola vegetation से आप याद रखिएगा, ट्रॉपिकल माउंटेन फॉरेस्ट है, बहुत बड़े पेड़ नहीं है पर आपको ठीक ठाक पेड़ दिखते हैं। So these are my shola grasslands भी कहा जाता है, शोला माउंटेन ट्रॉपिकल फॉरेस्ट भी कहा जाता है।
ठीक है, फिर आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद है आज काफी हम लोगों ने कवर किया होगा। Let's meet tomorrow then. So topics और भी हैं, और वो याद रखिएगा वो गल्फ ऑफ एक्वाबा है, उसमें गलती नहीं करना है, वो गल्फ ऑफ एक्वाबा है। ठीक है, सो और कोई आपका कोई प्रश्न हो तो बता दीजिए, एनी प्रश्न इफ यू हैव गॉट। ठीक है, चलिए बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का, thank you so much. And निरंतरता ही सफलता की कुंजी है, जो निरंतर है वही सफल है। आपको सिर्फ निरंतर रहना, सफलता खुद आपके सामने आ जाएगी। और CMC कोड है, याद रखिएगा। If you want to enroll into any subscription you can let me know, and if you need me, so I need you, तो आप पहुंच सकते हैं। आपके पास टेलीग्राम भी है, चैनल भी है, you can reach me out. Thank you so much, take care, जय हिंद। अपना ध्यान रखिएगा, पढ़ते रहिएगा और हमेशा।